उम्मीद है आप अच्छे होंगे। मेरा नाम है फलक और आप देख रहे हैं Falak Talks की खास पेशकश दास्तान जुर्म। आज jharkhand की एक ऐसी घटना लेकर आया हूं जो किसी को भी सोचने को मजबूर कर देगा। यहां बात होगी एक बहन की, जो बहन ने जिस भाई के कलाई में राखी बांधी थी उसी भाई को मौत के घाट उतार दिया। मामला jharkhand राज्य के ramgarh जिले के पतरातू का है, जहां एक बहन ने प्यार के चक्कर में अपने ही भाई की जान ले ली। पतरातू के पंचमंदिर इलाके की युवती एक लड़के के प्यार के चक्कर में पड़ गई थी। जब इस बात की भनक उसके भाई को चली तो उसने अपनी बहन को समझाया, मगर बहन नहीं मानी। इसके बाद भाई ने अपनी बहन को टोकना शुरू कर दिया। बहन को इस बात का बुरा लगने लगा, जिस वजह से उसने अपने भाई को जान से मार दिया। 24 जून 2022 को पतरातू के बरतुआ गांव का रहने वाला 21 साल का रोहित अपने घर से रांची अपने मामा के घर जाने के लिए निकला था। वो करीब एक हफ्ते तक वहां रुका, लेकिन फिर अचानक 30 जून 2022 को वो रहस्यमय तरीके से कहीं गायब हो गया। उसका मोबाइल फोन भी बंद आ रहा था, जिसके बाद परिजनों ने युवक की गुमशुदगी की रिपोर्ट पुलिस थाने में दर्ज करवाई, लेकिन पुलिस ने इसे रांची का मामला बताते हुए इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। जिसके बाद कई दिन हफ्ते गुजर गए, लेकिन युवक का कुछ पता नहीं चला और न ही पुलिस ने कोई भी कार्रवाई की। पूरे ढाई महीने बीत चुके थे, युवक का कुछ भी पता नहीं चल रहा था। जिसके बाद परिजनों ने रांची जिले के चुटिया थाने में युवक के गायब होने की रिपोर्ट लिखवाई, जहां से वो गायब हुआ था। पुलिस ने अब मामले की जांच शुरू कर दी तो पता चला कि रांची जिले के ही चांदनी चौक बस अड्डे पर युवक से आखिरी बार उसके मोबाइल फोन पर उसकी ही बहन की बात हुई थी। इसके बाद से उसका फोन लगातार स्विच ऑफ आ रहा था, यानी कि उस लड़के का मोबाइल ऑफ हो चुका था। पुलिस ने इस मामले में जांच शुरू कर दी, लेकिन इससे भी युवक का कुछ पता नहीं चल पाया। इसके बाद एक दिन पुलिस को यह पता चलता है कि युवक की बड़ी बहन का एक मुस्लिम युवक के साथ अफेयर है, जिसका विरोध लापता रोहित करता था। इस बात को लेकर पुलिस के कान खड़े हो गए और पुलिस अब अलग तरीके से इस पूरे मामले की जांच में जुट गई। पुलिस ने उस लड़की से सख्ती से पूछताछ करना शुरू कर दिया, साथ ही साथ उसकी सीडीआर की जांच की और इसके बाद खुलासे पर खुलासे होने लगे।
जिससे सभी के होश उड़ गए। पुलिस ने जब लड़की से सख्ती से पूछताछ की तो उसने अपनी भाई की murder की पूरी दास्तान पुलिस के सामने रख दी। लड़की ने बताया कि सबसे पहले वो रांची से पतरातू लेकर अपने भाई को गई, उसके बाद उसके खाने में नींद की गोलियां मिला दी जिससे उसकी जान चली गई। इसके बाद दो दिनों तक अपने बॉयफ्रेंड इसराइल अंसारी के साथ मिलकर वो लाश निपटाने की जुगत लगाती रही। फिर अपने सरकारी क्वार्टर के ही एक कमरे में गड्ढा खोदा और उसमें अपने भाई की लाश दफना दी। युवती ने बताया कि भाई को जमीन में दफनाने के बाद वो पूरे डेढ़ महीने तक उसी घर में रही, लेकिन किसी को कानो कान भी इस बात की खबर तक नहीं हुई। इसके बाद पुलिस ने उस कमरे की खुदाई कराई तो दो से ढाई घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद जमीन में जो मंजर दिखाई देता है वो सबको हैरान करने वाला था। कमरे के ही अंदर जमीन के नीचे से एक लाश बरामद हुई जो पूरी तरह से सड़ चुकी थी, गल चुकी थी। जमीन के अंदर से लाश निकालने पर पूरे इलाके में सनसनी फैल जाती है और हर लोग इस चर्चा को लेकर कहीं ना कहीं गमगीन होते हैं और चर्चाओं का बाजार भी गर्म होता है। और इधर पुलिस ने उससे युवती को और उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे किसी और दास्तान जुर्म के साथ। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें।